तो यार काफ़ी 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 लंबे इंतज़ार के बाद आज finally OnePlus 7, 7 Pro, 7T and 7T Pro smartphone के लिए कई सारी कंट्रीज़ पे OxygenOS 11 plus Android 11 को इंट्रोड्यूस कर दिया गया है। सो आज के इस वाले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा इसका कंप्लीट इन्फॉर्मेशन एंड साथ साथ दूंगा डाउनग्रेडिंग प्रोसेस भी। सो वीडियो के साथ एंड तक बने रहना एंड गाइज मज़ा आएगा, देखते रहिए। So hi Tubbies, this is Utkarsh and guys अगर आपने अभी तक हमारा गो गॉसिपी का लेटेस्ट एपिसोड नहीं देखा है सो जल्दी जाकर देखो। बहुत ज़्यादा अमेजिंग लेवल का काम किया है हम लोगों ने, बट उस लेवल का आप लोगों ने व्यूज़ नहीं दिया। सो प्लीज़ जाकर उस वाले एपिसोड को ज़रूर से देखना इस वीडियो को देखने के बाद। सो स्टार्ट करते हैं एंड सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि आर एम अपडेट की साइट पर इसका पूरा पोस्ट लिखा गया है, जिसमें सबसे पहले आपको बता दिया गया है कि जो पोस्ट डिटेल्स है उसमें ओपन बीटा रिलीज़ हुआ है। ये एक बीटा अपडेट है OnePlus 7, 7 Pro, 7T and 7T Pro smartphone के लिए। ये एक ऑफिशियल कम्युनिटी पोस्ट से ली गई हैं सारी डिटेल्स एंड गाइज ये जो इन्फॉर्मेशन मैं शेयर कर रहा हूँ on behalf of R M update he share कर रहा हूँ, so keep in mind. And guys सबसे पहले आपको बता देता हूँ कि OnePlus 7 सीरीज़ स्मार्टफोन्स के कौन से कौन से स्मार्टफोन्स हैं। So guys OnePlus 7 and 7 Pro दोनों ही स्मार्टफोन जो ग्लोबल वेरिएंट है उसमें आपको ओपन बीटा देखने मिल रहा है। साथ साथ OnePlus 7T सीरीज़ में 7T इंडिया वाला, 7T यूरोप वाला एंड ग्लोबल वेरिएंट तीनों ही वेरिएंट में देखने मिल रहा है। एंड साथ साथ 7T Pro में भी India, Europe and global variant में आपको ओपन बीटा का ये वाला अपडेट देखने मिल जाएगा। अब सबसे पहले बात करते हैं कि इस वाले अपडेट का साइज़ कितना है। तो गाइज़ इसमें आपको थ्री जी बी का साइज़ देखने मिलेगा इस वाले अपडेट का, जो कि एक बीटा वर्जन साइज़ है। सबसे पहले आपको बता देता हूँ कि जो रोल बैक पैकेज है उसका लिंक्स किस किस आ, वाले वेरिएंट का दिया गया है। सो जैसा मैंने आपको बताया 7 and 7 Pro global variant and साथ 7T and 7T Pro India, Europe and global variant. अब बात करते हैं सबसे पहले आपको इसको इंस्टॉल कैसे करना है। तो सबसे पहले आपको रोम की जिप फाइल को डाउनलोड करके उसको ओपन करके कॉपी कर लेना है फ़ोन स्टोरेज के अंदर। देन उसके बाद आपको सिस्टम पे जाना है, सेटिंग्स के अंदर, सेटिंग्स में सिस्टम अपडेट्स के अंदर। देन उसके बाद आपको टॉप राइट आइकन पे क्लिक करना है। वहाँ पर आपको लोकल अपग्रेड देखने मिलेगा, आपको उस पर क्लिक करना है एंड करस्पॉन्डिंग इंस्टॉलेशन पैकेज पर क्लिक कर लेना है। देन उसके बाद आपका जो है अपग्रेड स्टार्ट हो जाएगा। जैसे आप अपग्रेड पर क्लिक करोगे 100% होने के बाद आपको रीस्टार्ट कर लेना है। लेकिन गाइस ध्यान में रखना कि इस वाले अपडेट के बाद आपका डेटा लॉस्ट हो जाएगा। सो मेक श्योर आप पहले से ही डेटा लॉस्ट के पहले ही बैकअप बना के रख लो। बाद आपको रोल बैक मेथड बता देता हूँ। सो रोल बैक मेथड के लिए आपको जो लेटेस्ट रोम अपग्रेड का जिप पैकेज है उसको डाउनलोड करना है स्पेसिफाइड सर्वर से एंड उसके बाद में आपको जो रोल बैक पैकेज है उसको फ़ोन स्टोरेज में अपग्रेड कर देना है। एंड देन उसके बाद कॉपी करने के बाद आपको सेटिंग्स में जाना है, जहाँ सिस्टम के अंदर सिस्टम अपडेट्स में आपको टॉप राइट कॉर्नर पे लोकल अपग्रेड पे क्लिक करना है। देन उसके बाद करस्पॉन्डिंग इंस्टॉलेशन पैकेज पे क्लिक करना है एंड उसके बाद आपको अपग्रेड कर लेना है 100% के लिए।
अपग्रेड होगा, उसके बाद आपको रीस्टार्ट करना है। आपका जो ये वाला मेथड आप जैसे ही करोगे सो आपका इरेज कर देगा सारा का सारा डेटा ये। सो प्लीज़ ध्यान रखना कि गाइस आप लोग अपडेट करने से पहले अपना बैकअप बना लो। सो यार बैकअप बना के रखोगे तो बेटर रहेगा एंड बैकअप बनाने से ही आपका जो सिस्टम अपडेट है उसका डाटा नहीं क्लियर होने वाला। सो अब आपको चेंज लॉग बता देता हूँ। सो गाइस चेंज लॉग जो है वो सबसे पहले आपके लिए कुछ सिस्टम अपडेट्स को लेकर आता है। सो गाइस सिस्टम अपडेट्स में आपको देखने मिलता है OxygenOS 11 का लेटेस्ट वर्जन, एक fresh UI with various optimizations and details. उसके बाद आपको जो स्टेबिलिटी है वो देखने मिल जाएगी third party applications and improving experience में ये काफ़ी ज़्यादा स्टेबल आपको देखने मिल जाएगा। कैमरा के अंदर आपको कुछ इंप्रूवमेंट्स देखने मिलते हैं, जिसमें सबसे पहले आपको सम फंक्शंस का, अ, यूआई चेंजेस देखने मिलेंगे एंड साथ साथ कन्वीनियंस भी देखने मिलेगा ऑपरेशन करते टाइम किसी भी चीज़ में। एंड उसके बाद आपको H E V C code, अ, जो कोडेक है उसका भी आपको, अ, एडिंग देखने मिल जाएगा इस वाले अपडेट में, जिससे कि आपका स्टोरेज साइज़ को रिड्यूस करेगा वो वीडियो के, बट क्वालिटी एंड कैप्चर का प्रॉमिसिंग रखेगा बिल्कुल से एंड उसके कारण आपका क्वालिटी वगैरह बर्बाद नहीं होने वाला। उसके बाद आपको बता देता हूँ कि जो थर्ड पार्टी एप्लीकेशंस हैं वहाँ picture by pressing and holding it preview वाला ऑप्शन आ चुका है थर्ड पार्टी एप्लीकेशंस के लिए भी। सो और ज़्यादा बेटर है जब आप किसी भी चीज़ को शेयर कर रहे हो तो। उसके बाद आपको बता देता हूँ कि भाई क्विक एक्सेस कैसी है। सो गाइस इसमें आपको एक नया फीचर देखने मिलेगा जो कि जो कि रहेगा quick access to recording mode and जिसमें कि आप शटर पर जैसे ही होल्ड करोगे एंड स्लाइड करोगे सो आप आराम से जूम इन जूम आउट कर सकते हो, वो भी काफ़ी ज़्यादा स्मूथली, जैसा कि आपको कलर ओएस 11 में देखने मिला था। उसके बाद मैं आपको बता देता हूँ सबसे बेसिक और सबसे मज़ेदार ये जो अपडेट है कैमरा यूआई का, उसमें आपको प्लेबैक डिस्प्ले टाइम देखने मिल जाएगा जो कि टाइम लैप्स है एंड काफ़ी ज़्यादा अच्छा टाइम लैप्स है ये जो प्लेबैक में चलेगा एंड फिल्मिंग के टाइम पर ये आपको और ज़्यादा बेटर तरीके से क्वालिटी देगा। एम्बिएंट डिस्प्ले यानी कि ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के अंदर आपको कुछ अपडेट्स देखने मिलते हैं, जैसे कि इनसाइड क्लॉक स्टाइल नई वाली ऐड की गई है जिसमें पार्सन्स स्कूल ऑफ डिज़ाइन के थ्रू एंड इसमें आप कई सारे चेंजेस कर सकते हो सेटिंग्स में जाके एंड वहाँ पर आपको कस्टमाइजेशन फीचर के अंदर क्लॉक स्टाइल को चेंज कर लेना है, वहाँ पर आपको ये वाला नया वाला फीचर देखने मिल जाएगा। बात करते हैं कैनवास फीचर की। तो गाइस कैनवास फीचर को ऐड कर दिया गया है फाइनली एंड गाइस ये बीटा अपडेट पे ही ऐड कर दिया गया है, जबकि ये जो फीचर है ये स्टेबल अपडेट का फीचर है जिसमें कि आप वायर फ्रेम बना सकते हो पिक्चर के थ्रू लॉक स्क्रीन पर एंड उसका जो अगर आप इनेबल करना चाहते हो तो आपको सेटिंग्स के अंदर कस्टमाइजेशन में वॉलपेपर पे जाना है एंड वहाँ पर आपको कैनवास में चले जाना है, फिर आपको फ़ोटो प्रीव्यू सेलेक्ट करना है एंड वो जनरेट हो जाएगा ऑटोमेटिकली। उसके बाद बढ़ते हैं ऑलवेज ऑन डिस्प्ले की तरफ। So guys always on display में आपको नए नए इम्प्रूवमेंट्स देखने मिलेंगे, जैसे कि आप अपने फ़ोन को एम्बिएंट डिस्प्ले के थ्रू ही कॉन्टैक्ट को ओपन कर सकते हो, कॉल कर सकते हो, साथ साथ कॉल को पिक कर सकते हो एंड साथ साथ गाइस इसमें आपको जो सब्सिक्वेंट वर्जन है वो भी देखने मिल जाएंगे एंड साथ साथ में ये जो इंटरनल टेस्ट है हाँ, और इसमें आप कॉन्टैक्ट वगैरह को भी देख सकते हो सेटिंग्स में जा कर के, और इसको टर्न ऑन भी आपको सेटिंग्स के थ्रू ही करना है। डार्क मोड की बात करें सो गाइस इसमें आपको एक शॉर्टकट की देखने मिल जाएगी जिससे कि आप क्विक सेटिंग्स को इनेबल कर सकते हो एंड क्विक सेटिंग्स में आपको डार्क मोड का ऑप्शन देखने मिल जाएगा। जिसके बाद सबसे ज़्यादा मज़ेदार फीचर मुझे लगा ये वाला, जो कि है डार्क मोड को आप टाइम पर स्केड्यूल कर सकते हो कि इस टाइम पर अपने आप ये ऑटोमेटिकली इनेबल हो जाए। शेल्फ़ की बात करें तो गाइस शेल्फ़ का नया इंटरफेस आया है, ये ज़्यादा क्लियर है एंड साथ साथ में आपको वेदर विजिट भी देखने मिल जाता है विथ एनिमेशन इफेक्ट। सो ये काफ़ी ज़्यादा बढ़िया बात है एंड शेल्फ़ का भी काफ़ी अच्छा अपडेट्स आपको देखने मिलेगा। बात करते हैं गैलरी के बारे में। सो गाइस गैलरी में आपको स्टोरी फंक्शन देखने मिल जाएगा एंड इसमें कि आप वीकली वीडियोस फ़ोटोज़ को स्टोर कर सकते हो एंड आप ऑप्टिमाइज़ भी कर सकते हो लोडिंग स्पीड को गैलरी की एंड जिससे कि इमेज प्रीव्यू आपको और ज़्यादा फास्ट देखने मिलेगा एंड और ज़्यादा प्री लोडिंग टाइम कम होगा। बात करते हैं नॉन इश्यूज़ की। तो गाइस इस वाले अपडेट को करने के बाद में आपको कुछ बग्स फेस हो सकते हैं, जैसे सबसे पहला consumption bug and instability bug, जो कि ऑब्वियस सी बात है जब आप किसी बीटा अपडेट को करते हो तो आपको देखने मिल जाता है। एंड उसके बाद आपको कुछ कंडीशन में गैलरी थोड़ा सा स्लो देखने मिलेगा। बीटा अपडेट का ही ये बग है, बाकी स्टेबल अपडेट में ये वाले बग भी रिजॉल्व हो जाएंगे। एंड उसके बाद अगर आप ब्लूटूथ के थ्रू किसी भी ईयरफोन्स को, हेडफोन्स को, स्पीकर्स को कनेक्ट कर सकते करते हो, सो उसके बाद जो साउंड है वो शायद से आ, मतलब ना प्ले हो पाए एंड कई बार ऐसा देखने में आया है। उसके बाद में एक नॉन इशू और है जो कि है ब्राइटनेस एडजस्टमेंट में, जो कि थोड़ा सा लैग करने वाला है। सो गाइस इस वाले इश्यूज़ को ध्यान रखना तभी अपडेट को करना, क्योंकि अपडेट एक बीटा अपडेट है, सो इसलिए थोड़ा सा ध्यान रख के इस अपडेट को करना। नेक्स्ट अप मैं आपको दो तीन चीज़ें और बता देता हूँ। सबसे पहली और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि अगर आप स्टेबल तक वेट कर सकते हो so you you have to wait for stable update and you should wait for stable update मेरे कहने से, जिससे कि आपको और ज़्यादा बेटर इंटरफेस देखने मिले। उसके बाद कुछ लोगों का क्वेश्चन था कि भाई सेकंड बैच कब तक देखने मिलेगा। सो, अभी तो इसका कोई कंफर्मेशन नहीं है, but you have to wait at least two weeks, जिसके बाद शायद से आपको स्टेबल अपडेट देखने मिल जाए, और else we can wait till the company announce and anything. उसके बाद ये सारी जो इन्फॉर्मेशन है गाइज ये आर एम अपडेट के थ्रू आई है, so make sure to check out R M update from the link in the description, ताकि आप सारा चीज़ें फिर से पढ़ सको और ज़्यादा बेटर तरीके से। भाई मेरा एक्सप्लेनेशन यहीं पर ख़त्म होता है। एंड गाइज मैं थोड़ा सा अटका आज जस्ट बिकॉज मेरी तबीयत थोड़ी सी ख़राब है एंड इस वीडियो को काफ़ी ज़्यादा अर्जेंटली मुझे अपलोड करना है जस्ट बिकॉज, इसलिए मैं थोड़ा सा तबीयत ख़राब में भी बात कर रहा हूँ। अगर बीच के कट्स आपको मिस इंपॉर्टेंट लगे हों सो यार प्लीज़ बेयर विथ इट और डोंट माइंड इट. बाकी latest episode of Go Gossipy देखना from the link in the description and साथ साथ में आपको आउटरो पे भी देखना मिल जाएगा। सो एंड करते हैं इस वाले वीडियो को एंड मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।
One both you know keeping मेरा खुद का प्रोफाइल एंड ऑल्सो जो मेरा साइड वर्क है द सोशल मीडिया मैनेजमेंट उसे भी मैं uh, काफ़ी ग्रोथ देखना चाहती हूँ। Apart from that I do want to learn other things मतलब so far we are helping with Instagram and Facebook but.